Hi friends, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो फ्रेंड्स चलिए आज हम अपनी story I want to sleep with you का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी स्टोरी पसंद आ रही है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं हम देखते हैं कि जान वॉशरूम से बाहर आता है तो ईबो बस उसे देखे ही जा रहा था, देखे ही जा रहा था। जान को तो कुछ समझ में नहीं आता कि आखिर क्यों ईबो उसे ऐसे देख रहा है। तभी वो ईबो से पूछता है, सर को कुछ हुआ है क्या? तो ईबो जान की तरफ देखता है और कहता है, नहीं कुछ कुछ भी नहीं हुआ। तो वो कहता है, सर फिर आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? तो ईबो जल्दी से उठता है, वो जान से कुछ भी नहीं कहता और वो सीधा वॉशरूम में चला जाता है। और वॉशरूम में जाके अपने दिल पे हाथ रखता है और वो कहता है, क्या मैं पागल हो गया हूँ? मैं उसे ऐसे क्यों देख रहा था? हाँ मेरा दिमाग सच में ख़राब हो गया है, ऐसा कहता है और वो जल्दी से शावर लेता है। अब हम थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं। ईबो वॉशरूम से बाहर आता है तो वो देखता है जान बेड पे बैठा हुआ था और अपने फ़ोन में कुछ कर रहा था। ईबो आता है और वो भी रेडी होके उसके साथ उसके बेड पे बैठ जाता है। वो ईबो की तरफ जा, ईबो जान की तरफ देखे जा रहा था, लेकिन जान जान तो पूरा फ़ोन में बिजी था। तभी ईबो जान से कहता है, जान। जान ईबो की तरफ देखता है और अपना फ़ोन बंद कर लेता है। वो कहता है, हाँ हाँ सर। तो जान के ईबो कहता है, जान तुम चाहो तो मेरी कंपनी में जॉब कर सकते हो, तुम अगर चाहो तो, तुम अगर चाहो तो तुम मेरी कंपनी में आ सकते हो। ईबो जा, जान ईबो की तरफ देखे जा रहा था। ईबो जान की तरफ देखता है और जान से पूछता है, क्या हुआ जान? तो जान कहता है, नहीं सर, नहीं, मुझे, मैं ठीक हूँ उसी कंपनी में। ईबो जान मन में सोचता है, ये आखिर मुझे ऐसे अपनी कंपनी में आने का ऑफ़र कैसे दे सकता है? तभी ईबो कहता है, जान मैंने तुमसे पहले भी कहा है कि तुम जो मेरे लिए कर रहे हो मैं उसके बदले तुम्हें सब कुछ देने के लिए रेडी हूँ। तुम चाहो तो अच्छी जॉब, पैसा। तभी जान कहता है, सर मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मैं अपनी जॉब से बहुत खुश हूँ, बस आपने जो मेरे भाई के लिए किया है उसके लिए मैं आपको thank you करता हूँ, बस सर मुझे और कुछ नहीं चाहिए। तभी ईबो जान की तरफ देखता है, जान लेट जाता है और जल्दी से अपनी आंखें बंद कर लेता है। ईबो जान को देखे जा रहा था। थोड़ी देर में वो भी लेट जाता है और थोड़ी देर में ही उसे नींद आ जाती है।
जान ईबो की तरफ पलट के देखता है तो वो देखता है कि ईबो तो सो चुका है। वो अपने मन में कहता है, मैं कहाँ फंस गया हूँ, मैं कब इन सब से बाहर निकलूँगा, ये पर्सन तो सो जाता है और मुझे तो नींद भी नहीं आती। लेकिन थोड़ी देर ऐसे ही सोचते सोचते जान भी सो जाता है, क्योंकि उसने आज अपने ब्रदर के साथ बहुत सारी मस्ती की थी दोनों ने मिलके। तो ऑफिशियली जान भी बहुत थका हुआ था ना, तो उसे भी नींद आ जाती है, वो भी सो जाता है। अब हम मॉर्निंग का सीन देखते हैं। मॉर्निंग में जान ईबो के चेस्ट पे सो रहा था। ईबो उसे टाइटली हक करके सो रहा था। तभी ईबो की आइज़ खुलती हैं और वो अपने ऊपर जान को देखता है। वो जान को ऐसे देखता है तो उसके चेहरे पे एक स्माइल आ जाती है। वो बस जान को ही देखे जा रहा था। वो जान को देखता है और जान की तरफ बस थोड़ी देर देख वो उसके चेहरे से बालों को उठाता है। तभी उसकी नज़र जान के लिप्स पे जाती है और उसके नीचे जो मोल था उस पे। जान तो गहरी नींद में था। ईबो थोड़ी देर तक तो उसके चेहरे को देखता रहता है, उसके लिप्स को देखता रहता है। पता नहीं सडनली ईबो को क्या होता है, वो जल्दी से ईबो के लिप्स पे छोटा सा एक किस कर लेता है। वो तभी अपने सेंस में आता है और अपने मन में सोचता है, ये क्या किया मैंने, अ-, अब अभी मैंने ज-, जान के साथ क्या किया, मैं पागल हो गया हूँ क्या, ऐसा कहता है। और वो धीरे से खुद को जान से दूर करता है और जल्दी से वॉशरूम में पहुँच जा, भाग जाता है। और वॉशरूम में जाके अपने दिल पे हाथ रखता है और कहता है, क्या मैं पागल हो गया हूँ, मैंने क्या किया, मैंने उसे किस किया, पर क्यों, मेरा दिमाग सच में ख़राब हो गया है, ऐसा वो मन में सोचता है। और जाके वो जल्दी से शावर में खड़ा हो जाता है। थोड़ी देर बाद वो खुद को थोड़ा रिलैक्स होता है। शावर लेने के बाद पूरा रेडी होने के बाद वो बाहर आता है। जब वो बाहर आता है तो देखता है जान की आंखें पूरी तरीके से खुल चुकी थी, वो भी बेड पे बैठा था। जान ईबो को देखता है, ईबो जान की तरफ देख रहा था। जान ईबो जान से गुड मॉर्निंग कहता है, जान भी ईबो को गुड मॉर्निंग कहता है और वो उठता है और सीधा वॉशरूम में चला जाता है। वो मॉर्निंग रूटीन कंप्लीट करता है, शावर लेता है और बाहर आता है। ईबो जब तक अपना ऑफिस का काम सोफे पे बैठ के कर रहा था, वो ईबो को देखता है, ईबो जान को देखता है और एक उससे पूछता है, जान ब्रेकफास्ट, चलो तुम ब्रेकफास्ट कर लो। तभी जान कहता है मन में, बिल्कुल नहीं, तुम्हारा वो घास फूस मुझे बिल्कुल नहीं खाना, मुझे वो बिल्कुल पसंद नहीं है। तभी वो उससे कहता है, नहीं सर, मेरा ब्रदर मेरा वेट कर रहा होगा, इसलिए मैं जा रहा हूँ। ईबो कहता है, पर जान ब्रेकफास्ट रेडी है। तो जान कहता है, सर प्लीज़, मेरा भाई मेरे बिना ब्रेकफास्ट नहीं करता, और ऐसा कहता है।
तभी ईबो जान से कहता है, जान क्या तुम्हारे भाई ने वो फॉर्म फिल किया? तभी जान कहता हाँ हाँ सर, ऐसा कह के वो अपने बैग से वो फॉर्म उसको देता है ईबो को और ईबो से कहता है ठीक है सर मैं चलता हूँ, ऐसा कह के वो वहाँ से निकल जाता है। तभी जान कहता है, तभी ईबो कहता है जान, तो जान उसकी बात सुनता है तो रुक जाता है और कहता है यस सर। तभी ईबो कहता है जान तुम कभी पूरी बात क्यों नहीं सुनते हो, तुम मुझसे ऐसे भागते क्यों, मैं क्या तुम्हें खा रहा हूँ? ईबो बेचारा जान बेचारा चुपचाप वहीं खड़ा रहता है। वो कहता है नहीं, नहीं सर। तभी ईबो कहता है तुम अपने ब्रदर को कहो वो अपना पूरा सामान पैक कर ले, क्योंकि अब उसे कॉलेज के कैंपस में ही रहना होगा, समझे तुम? तो जान ओके कहता है और कहता है अब मैं जाऊँ सर? ईबो को तो गुस्सा आ रहा था पर वो कुछ भी नहीं कहता, वो ओके कह देता है। जान जल्दी वहाँ से भाग जाता है। ईबो मन में सोचता है ये लड़का कितना अनोइंग है, ये कभी जाते टाइम बाहर तक नहीं बोलता। तभी ईबो मन में सोचता है पर मैं उसके बारे में इतना क्यों सोच रहा हूँ कि उसने मुझसे बाय नहीं कहा। हाँ मैं सच में पागल हो रहा हूँ, पता है मुझे क्या हो रहा है ये सब कुछ, ऐसा वो मन में सोचता है। अब हम ईबो जान के घर का सीन देखते हैं। चैंग सोफे पे बैठ के ईबो का जान का वेट कर रहा था। वो बहुत देर तक जान का बहुत देर से जान का वेट कर रहा था। अब उसे जान के ऊपर गुस्सा भी आ रहा था क्योंकि उसने कई बार जान को कॉल किया, जान ने चैंग का फ़ोन तक पिकअप नहीं किया। थोड़ी देर में डोर बेल बजती है। चैंग जल्दी से जाता है, डोर ओपन करता है और वो ब्रदर से कहता है गग्गा आप फिर से लेट हैं, आप कहाँ चले जाते हैं? आप मुझे आज सच सच बताइए आखिर ये सब कुछ चल क्या रहा है? आप रोज़ घर से बाहर चले जाते हैं, आप ऐसा कभी नहीं करते थे गग्गा, आखिर क्या बात है? तभी जान चैंग की तरफ देखता है और चैंग से कहता है चैंग कुछ भी नहीं, क्या तुम मुझ पर ट्रस्ट नहीं करते? तो चैंग कहता है गग्गा मैं आप पर बहुत ट्रस्ट करता हूँ, लेकिन तभी जान कहता है चैंग ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तुम्हारा फॉर्म देने गया था तो बहुत लेट हो गया था, इसलिए मैं अपनी फ्रेंड के पास ही रुक गया। जान चैंग से झूठ बोलना तो नहीं चाहता, पर वो चैंग से कहे भी तो क्या कहे। वो मन में सोचता है मैं आके चैंग से क्या कहूँ, ऐसा मन में सोचता है और चैंग की तरफ एक स्माइल करता है। तभी चैंग कहता है गग्गा मैंने ब्रेकफास्ट रेडी कर दिया है, चलिए जल्दी से, मुझे बहुत भूख लगी है, पता है आपकी वजह से मैंने ब्रेकफास्ट भी नहीं किया। जान स्माइल करता है और दोनों ब्रदर बैठ के ब्रेकफास्ट करते हैं। तभी चैंग अपने चैंग से जान कहता है जा चैंग तुम अपना सामान पैक कर लो, तुम्हें कल ही कैंपस के लिए निकलना होगा क्योंकि तुम्हें वहीं कॉलेज के कैंपस में रहना होगा। चैंग कहता है पर गग्गा मैं आपके बिना कैसे रहूँगा? तो जान कहता है चैंग मैं हमेशा से चाहता था तुम एक बहुत अच्छी कॉलेज में पढ़ो, तुम बहुत अच्छे से पढ़ो, और ये तुम्हारा भी सपना है और मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ, तुम जब मुझे कॉल करोगे, जब तुम मुझे याद करोगे, मैं कॉलेज में पहुँच जाऊँगा। ऐसा कहता है और एक स्माइल करता है। चैंग अपने ब्रदर को छोड़ के जाना तो नहीं चाहता था, लेकिन वो हमेशा से बहुत अच्छे कॉलेज में पढ़ना चाहता है। वो अपने ब्रदर के लिए कुछ करना चाहता है, इसलिए वो हाँ कर देता है और ओके कह के अपने रूम में चला जाता है। तभी जान भी ऊपर जाता है, अपने रूम में रेडी होता है और अपनी ऑफिस के लिए चला जाता है। अब हम जान की ऑफिस का सीन देखते हैं। जान के ऊपर जी जोर जोर से चिल्ला रही थी। वो कह रही थी, जान तुम ऐसा हमारे लोगों के साथ, हम दोनों के साथ कैसे कर सकते हो? तुम चले गए, तुम हमने तुमसे कितनी बार पूछा, तुमने एक बार भी नहीं बताया आखिर क्या बात है। अब तुम हमें बताओ आखिर उस दिन क्या हुआ था जो तुम हमें ऐसे छोड़ के चले गए? क्या तुम हमें अपना फ्रेंड भी मानते हो कि नहीं? जान कहता था, जी मेरी बात तो सुनो। लेकिन जी और वैसा जान को बोलने ही नहीं दे रहे थे। तभी जी कहती है, पहले तुम बताओ आखिर क्या बात है, तुम इस दिन उस दिन इतना जल्दी में चले गए, तुम्हारे चेहरे पे घबराहट थी, क्या हुआ, चेंग ठीक है ना? तभी जान कहता है, चेंग बिल्कुल ठीक है। चेंग थोड़ा, तभी वह जान चुप हो जाता है। तो ऐसा कहता है, चेंग थोड़ा क्या? तभी जान कहता है, अरे एक अननोन पर्सन हमारे घर आ गया था, वो किसी का एड्रेस मांग रहा था और घर में आके बैठ गया था, इसीलिए चेंग थोड़ा डर गया था, वो उसे समझ नहीं आ रहा था, इसलिए बस तुम लोग भी ना। तभी जी थोड़ा शांत होती है और वैसांग जी जान से कहते हैं, जान हम तुम्हारे फ्रेंड हैं, तुम्हें हमसे कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए, समझे तुम? जान ओके कहता है और वो तीनों एक दूसरे को हक करने लगते हैं। तीनों फिर वो जान कहता है, अब जल्दी करो, हमें अपना काम भी फिनिश करना है। ऐसा कह के तीनों अपने काम में लग जाते हैं। अब हमें ईबो की ऑफिस का सीन दिखाया जाता है। ईबो अपने ऑफिस में बैठा फाइल चेक कर रहा था, लेकिन वो बार बार जान के बारे में ही सोचा जा रहा था। वो मन में सोच रहा था, मैंने आज उसे मॉर्निंग में किस किया, पर अगर उसे पता चला तो वो मेरे बारे में क्या सोचेगा। वो तो अच्छा है कि वो गहरी नींद में था, लेकिन उसकी वो लिप्स कितने सॉफ्ट थे। वैसा मन में सोचता है और अपने लिप्स पे हाथ फिराने लगता है। तभी वो अपने सेंस में आके कहता है, मैं ये सब क्या कर रहा हूँ, क्या मैं पागल हो गया हूँ? वो ऐसा कहता है और फिर से एक स्माइल करता है। तभी मिस्टर जो वहाँ आ जाते हैं। वो ईबो को स्माइल करता देखते हैं तो एक पल के लिए तो शौक हो जाते हैं, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहते। वो अंदर आते हैं और ईबो से कहते हैं, सर। तभी ईबो जो की तरफ देखता है और बोलता है, हाँ हाँ। तभी वो कहता है, सर मीटिंग हॉल में सब आपका वेट कर रहे हैं। ईबो ओके कहता है। ईबो उठता है और मिस्टर जो के साथ चला जाता है। वो मीटिंग में अटेंड करता है। मीटिंग फिनिश होती है, उसके बाद वो बाहर आता है। वो मिस्टर जो से कहता है, जो अब मैं घर वापस जा रहा हूँ, बाकी कुछ है आप देख लेना, ठीक है। ऐसा कह के वो ऑफिस से निकल जाता है।
अब हम जान का ऑफिस का सीन देखते हैं। जान, जी, चे और वैसांग तीनों बाहर ऑफिस के बाहर खड़े थे। तभी जी कहती है, बहुत दिन हो गए हम लोगों ने मस्ती नहीं की, चलो आज हम थोड़ी सी मस्ती करते हैं। तभी जान कहता है, बिल्कुल नहीं, मुझे जल्दी घर जाना है, चैंग और कॉलेज के कैंपस में जाने वाला है, इसलिए मैं चाहता हूँ मैं आज थोड़ा टाइम उसके साथ स्पेंड करूँ। तभी जी कहती है, अरे मैं क्या ये थोड़ी ना बोल रही हूँ कि हम काफ़ी टाइम तक थोड़ा आइसक्रीम खाते हैं, थोड़ा चिल करते हैं, फिर चले जाना। तो जान एक स्माइल करता है। वो तीनों रोड पे जा रहे थे, आइसक्रीम खा रहे थे और मस्ती करते जा रहे थे। जी ने जान के गले में अपने हाथ डाल रखा था। अब हम देखते हैं उधर से ईबो अपनी कार में आ रहा था, लेकिन वो जैसे ही विंडो से बाहर देखता है तो उसकी नज़र जान पर पड़ती है, जिसके गले में कोई लड़की बाहर डाल, बाहर अपनी बाहर डाल के खड़ी थी। ईबो ये देखता है तो वो अपने ड्राइवर से कहता है, कार रोको। वो इतनी लाउडली में बोलता है कि बेचारा ड्राइवर तो डर जाता है। वो जल्दी से अपनी कार रोकता है। जैसे ही पर ईबो ईबो बस जान को देखे जा रहा था और उसे जी पर इतना गुस्सा आ रहा था। अपने मन में सोचता है, इस लड़की की इतनी हिम्मत कि जान के इतना करीब, और जान जान किसी को अपने इतनी करीब कैसे आने दे सकता है। उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। वो अपनी दोनों मुट्ठियों को बीच लेता है। वो बस गुस्से में जान और जी को देखे ही जा रहा था। वो थोड़ी देर दोनों को ऐसे ही देखता है और ड्राइवर से गुस्से में कहता है, जल्दी से गाड़ी लेके चलो यहाँ से। बेचारा ड्राइवर वो तो डर जाता है और जल्दी से ईबो को लेके वहाँ से चला जाता है। ईबो ईबो अपने मेंशन में पहुँचता है। वो इतना गुस्से में था, वो सीधा अपने रूम में जाता है और अपना फ़ोन बेड पे फेंक देता है। वो मन में सोचता है, जान ऐसा कैसे कर सकता है, वो किसी को भी ऐसे अपने करीब कैसे आने दे सकता है। ईबो को तो खुद भी नहीं पता है कि वो आखिर कह क्या रहा है, वो कर क्या रहा है और आखिर ये सब उसके दिल में चल क्या रहा है। वो बहुत परेशान था और बहुत गुस्से में भी। वो अपने मन में सोचता है, जान आने दो, आज मैं उससे पूछूंगा क्या कोई भी उसके इतने करीब आ सकता है। तभी हम जी जा, जान को देखते हैं। जान अपने घर पहुंच चुका था। वो चैंग के साथ बैठता है, दोनों ब्रदर बातें करते हैं, दोनों डिनर करते हैं। तभी थोड़ी देर बाद जान चैंग से कहता है, चैंग मुझे कुछ काम है, मैं बाहर जा रहा हूँ, मुझे आने में थोड़ा देर हो जाएगा, हो सकता है मैं मॉर्निंग में आऊँ, लेकिन तुम आराम से अपना सारा सामान पैक किया ना तुमने? तो चैंग कहता है, हाँ ब्रदर मैंने कर लिया, पर क्या आप आज फिर जा रहे हैं? पर मैंने सोचा था हम दोनों आज टाइम स्पेंड करेंगे, फिर मैं कल चला जाऊंगा।
तो जान मन में सोचता है, वो बहुत सैड था, वो चैंग को छोड़ के नहीं जाना चाहता था, लेकिन वो क्या करे, उसे जाना होगा। तभी वो चैंग से कहता है, चैंग मैं प्रॉमिस करता हूँ मैं जल्दी आ जाऊँगा। ऐसा कहता है, एक स्माइल करता है और चला जाता है। उसे बहुत बुरा लग रहा था कि वो चैंग को ऐसे छोड़ के आया है, लेकिन वो क्या कर सकता है, उसे ई बुक के कॉन्ट्रैक्ट पे जो साइन किया है उसे वो कॉन्ट्रैक्ट भी मानना होगा। और वैसे भी वो ईबो से बहुत डरता है। वो जैसे ही मेंशन में पहुंचता है तो देखता है ईबो सोफे पे बैठा हुआ था। जान मेंशन में अंदर जाता है और ईबो को वो करता है। ईबो जान की तरफ गुस्से में देख रहा था। जान जैसे ही ईबो की तरफ देखता है तो वो एकदम से डर जाता है। वो मन में सोचता है इसको क्या हो गया, मैंने क्या किया है। तभी जान ईबो गुस्से में उसकी तरफ देखता है तो जान कहता है सर कुछ हुआ है क्या? तो ईबो जान की तरफ देखता है और कहता है कुछ नहीं हुआ और तुम रूम में जाओ। जान को बहुत, ईबो को बहुत गुस्सा आ रहा था। बेचारा जान चुपचाप से उसके रूम में चला जाता है। पीछे पीछे ईबो भी आ जाता है। लेकिन जैसे ही ईबो जान के चेहरे की तरफ देखता है कि जान कितना डरा हुआ है तो वो एकदम से थोड़ा उसका चेहरा एकदम से नॉर्मल हो जाता है। वो वो जान की तरफ देखता है और जान से कहता है जा, जान सॉरी मैं थोड़ा परेशान था शायद इसलिए मैंने तुमसे वो गुस्से में। तभी जान कहता है को, कोई बात नहीं सर। तभी जान अपना कपड़े लेता है और वॉशरूम में चेंज करके बाहर आ जाता है। जान को ईबो से बहुत डर लग रहा था। मन में सोच रहा था कि क्या बात है कि सर इतना गुस्सा है। तभी ईबो भी वॉशरूम में जाता है और फ्रेशन अप होके शावर लेके बाहर आता है। जान बेड पे बैठा हुआ था। ईबो आता है। ईबो जैसे ही आता है तो उसका पैर किसी चीज़ में अटक जाता है और वो बेड में जाके गिरता है, लेकिन वो सीधा जान के ऊपर गिरता है। जैसे ही वो जान के ऊपर गिरता है, ईबो जान के बिल्कुल ऊपर था और ईबो और जान के लिप्स आपस में टकरा जाते हैं। ये देख के जान तो पूरा फ्रीज हो जाता है और ईबो बस उसे देखे जा रहा था। वो ना जान के ऊपर से उठ रहा था, ना अपने लिप्स उसके लिप्स से हटा रहा था। दोनों के लिप्स बस एक दूसरे से, एक दूसरे के ऊपर लिप्स थे, बिल्कुल चिपके हुए। पर ऐसा नहीं था कि वो दोनों किस कर रहे थे, पर दोनों की लिप्स एक दूसरे से बिल्कुल चिपके हुए थे। जाना बड़ी बड़ी आंखें करके ईबो को देख रहा था।
ईबो थोड़ी देर तक ऐसे ही जान के ऊपर रहता है, लेकिन जैसे ही वो अपने होश में आता है वो जल्दी से जान के ऊपर से उठ जाता है और जान से सॉरी। जान तो पूरा घबरा जाता है। वो जल्दी से अपने आप को अच्छे से बिठाता है और कहता है ओ, ओ, को, कोई बात नहीं सर। तभी ईबो जान की तरफ देख रहा था। ईबो को अजीब फील हो रहा था और जान को भी। जान का दिल जोर से धड़कने लगा था। जान मन में सोचता है ये क्या हुआ अभी अभी, ये सब क्या था। उधर ईबो ईबो की भी हालत वैसी ही थी। ईबो का भी दिल जोर जोर से धड़क रहा था। अपने मन में सोचता है ये सब क्या था, हाँ ये क्या हुआ अभी अभी, और और मैं मैं क्या कर रहा था, ऐसा सोचता है मन में और चुपचाप से ईबो के पास जाके बैठ जाता है। तभी दोनों में बिल्कुल साइलेंट था, एक दूसरे से बिल्कुल बात नहीं कर रहे थे, कुछ भी नहीं। तभी ईबो जान से कहता है, जान क्या तुम्हारे भाई ने वो फिल्म फॉर्म फिलअप किया? तो ईबो कहता है, तो ईबो उसको कुछ सूझ ही नहीं रहा था। तो जान उसकी तरफ शॉकिंगली देखता है और कहता है सर मैंने फॉर्म सुबह ही आपको दे दिया था। तो ईबो कहता है हाँ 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 मुझे याद आया, मुझे याद आया, मैंने सबमिट करा दिया है, तुम्हारे ब्रदर को कल ही जाना होगा। हाँ ऐसा कहता है। ईबो मन में, जान मन में एक स्माइल करता है और कहता है मैं सोच रहा था मैं ही पागल हूँ, ये भी मेरे जितना ही पागल है, ऐसा सोचता है और एक स्माइल करता है। जैसे ही ईबो जान के चेहरे पर वो स्माइल देखता है तो बस देखता ही रह जाता है। उसकी धड़कनें बहुत तेज़ हो गई थी। तभी ईबो जान से कहता है क्या हुआ जान, तुम स्माइल क्यों कर रहे हो? तो जान कहता है कुछ नहीं, बस ऐसे ही, ऐसा कहता है और जल्दी से लेट जाता है। ईबो उसकी तरफ देखता है और एक छोटी सी स्माइल करके वो भी लेट जाता है। तो फ्रेंड नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे। बाय बाय, टेक केयर।